अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं Faid Malik और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Islami Akhlaq। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक गुजारिश करता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को आप SUBSCRIBE कर लें और साथ में बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिलती रहे। चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं।
ज़मीं मैली नहीं होती, ज़मन मैला नहीं होता, मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता। प्यारे दोस्तों, कहा जाता है कि जिस शख्स के दिल में अल्लाह तबारक व तआला का पाक कुरान महफूज हो, क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला उस शख्स की शिफ़ात फरमाएगा और साथ ही साथ उस शख्स के घर के लोगों को भी माफ़ कर दिया जाएगा। वो शख्स अपने साथ अपने वालिदैन को लेकर जन्नत में जाएगा। यानी hafiz e quran ना सिर्फ खुद बल्कि अपने वालिदैन के लिए भी बाइस शफ़क़त और बाइस मग़फ़िरत बनेगा। तो दोस्तों, कुछ लोगों को ये लगता है कि पता नहीं ये बात हकीकत है, गलत है, दुरुस्त है, क्या है। तो दोस्तों, अल्लाह पाक की ज़ात ने दुनिया के अंदर ही एक ऐसा करिश्मा दिखा दिया कि बड़े से बड़ा शख्स, बड़े से बड़ा ऐसा आदमी जो कि अल्लाह पाक की इस हदीस पर यकीन नहीं रखता था, जो हदीस पर ईमान नहीं रखता था, उसको अल्लाह पाक ने दुनिया में ऐसा काम दिखा दिया कि वो शख्स हैरान और परेशान हो गया। एक hafiz e quran की कब्र को जब खोदा गया और हाफिज साहब की कब्र मुबारक के अंदर से उनके जिस्म को बाहर निकाला गया तो कब्र के अंदर ये शख्स तकरीबन 10 साल तक मौजूद रहा था। तो दोस्तों, 10 साल के अंदर तो इंसान की हड्डियां तक पिघल जाती हैं, सब कुछ खत्म हो जाता है और कुछ भी बाकी नहीं बचता। लेकिन दोस्तों, इस शख्स का चेहरा, इस शख्स का जिस्म, इस शख्स के हाथ, इसके पांव, यहाँ तक के जिस्म का एक एक पोर बिल्कुल महफूज था और अल्लाह पाक ने इस शख्स को मौत के बाद भी महफूज रखा, जिससे पता चलता है कि जो औलिया अल्लाह हैं, अल्लाह के दोस्त हैं, खुदा उनके जिस्म की भी हिफाजत फरमाता है, उनकी रूह की भी हिफाजत फरमाता है और मरने के बाद उनके जिस्म को मिट्टी ढा नहीं पाती, मिट्टी को इस चीज़ की इजाज़त नहीं होती। मिट्टी पर अल्लाह तबारक व तआला उनका जिस्म हराम कर देता है। मेरे दोस्तों, वक्त है कि आप भी वापस पलट कर देखिए और अल्लाह पाक की ज़ात के बताए हुए रास्ते पर चलिए। अल्लाह पाक आपको और मुझे नेक रास्ते पर चलने की तौफीक और हिम्मत अता फरमाए। आमीन।